Welcome to Elite Academy. चलिए आज क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे एक्सरसाइज 1.2 के सभी क्वेश्चंस को डिटेल में समझेंगे। लास्ट क्लास में हमने 1.2 से पहले आने वाले सभी एग्जाम्पल को समझा था, कंसेप्ट को समझा था। आज हम उससे रिलेटेड सभी क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं relation and functions exercise 1.2। चलिए जी, ये फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा ध्यान से। उसने कहा so that the function f such that r star to r star define by f x is equal to one by x is one one and onto, where r star is the set of all non zero real number. मतलब जीरो को निकाल दीजिए, बाकी रियल नंबर है। Is the result is true, ठीक है। If the domain R star is replace by N, यदि जो ये डोमेन है, डोमेन क्या होता है, ये डोमेन होता है, ये कोडोमेन होता है, तो यदि इसको रिप्लेस कर दिया जाए एन के द्वारा तो क्या ये तब भी रिजल्ट प्रूफ रहेगा। चलिए जी, पहले दिया गया है यहाँ पे f such that R star to R star, ठीक है। तो यहाँ पे आपको and defined by, defined by f x equal one by x. तो सबसे पहले जब आप इसको वन वन प्रूफ करोगे तो मैंने कहा है, मैंने लास्ट क्लास में भी समझाया था आपको, वहां पे बताया गया था, जब आप वन वन प्रूफ करोगे तो यहाँ पे आपको लेट करना है ऐसे दो element, let x one and x two belongs to R star such that, जो इस प्रकार है कि एफ एक्स वन बराबर होगा एफ एक्स टू के। बात क्लियर। जब देखिए ये दोनों इक्वल है तो बाय डेफिनेशन, जो डेफिनेशन दी गई है, हमने यहाँ पे इसकी वैल्यू पुट की तो दिस इंप्लाइज आ जाएगा वन अपॉन एक्स वन बराबर होगा वन अपॉन एक्स टू के। अब आप मुझे बताइएगा, जब ये डिवाइड में इक्वल है तो क्या हम इसको ये नहीं कहेंगे कि एक्स वन इक्वल होगा एक्स टू के, एक्स वन इक्वल होगा एक्स टू के। देखिए हमने जो ये दोनों एलिमेंट इस प्रकार से लेट किए थे कि उनकी इमेज इक्वल है, हमने यहाँ पे प्रूफ किया कि वो खुद ही एलिमेंट इक्वल हो गए, तो इसी का मतलब तो होता है कि f is one one, f is one one. बात क्लियर हुई? तो एफ वन वन हुआ। चलिए जी, अब आपको करना है ऑन टू। अब यहाँ पे आप लिखोगे let y belongs to R star such that जो सॉरी यहाँ पे वन अपॉन वाई लिखेगा, one upon y belongs to R star such that जो इस प्रकार है कि एफ एक्स इक्वल है वन अपॉन वाई के, वेयर जो एक्स है ये कहाँ पे होगा, आर स्टार में। तो दिस इंप्लाइज या देन देयर एग्जिस्ट, यहाँ पे आप लिखिए one upon y belongs to R star, then there exist, then there exist f x equal one upon x where x belongs to R star. तो इसका मतलब है जो आर है, सॉरी जो एफ है, एफ इज क्या होगा, ऑन टू होगा। बात समझ आई? तो एफ वन वन भी है और एफ ऑन टू भी है। बात क्लियर? चलिए जी, ये तो था यहां तक सॉल्यूशन। लेकिन उसने कहा क्या यह result if the domain, uh, R star is replace to N with codomain, मतलब जो ये यदि हम डोमेन को एन से रिप्लेस करें क्या ये रिजल्ट तब भी प्रूफ हो पाएगा? चलिए जी उसको समझते हैं थोड़ा सा। उसको समझने से पहले यदि आपने ये नहीं लिखा है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको वीडियो को पॉज करके इन सभी चीजों को आप कॉपी करना है। जो जैसा मैंने लिखवाया है बिल्कुल सेम टू सेम क्वेश्चन आपको एग्जाम हॉल में करना है, ठीक है। एग्जाम हॉल में बिल्कुल सेम क्वेश्चन करोगे एग्जाम में आपको बिल्कुल अच्छे नंबर प्राप्त होंगे। चलिए जी, क्लियर है, उम्मीद है आपको सब कुछ अच्छे से समझ आया होगा। चलिए सेकंड कंसेप्ट देखते हैं। इसने कहा है कि यदि, अ, जो ये है, जो आर स्टार है, इसको यदि मैं रिप्लेस कर दूं तो एक दूसरा फंक्शन बन जाएगा एन से लेके आर स्टार में, जहां पर ये क्या है, नेचुरल नंबर, ये क्या है, रियल नंबर। तो यहाँ पे आप लेट करोगे, let x one x two belongs to ये दोनों एलिमेंट यहाँ पे हो गए एन में, such that, such that, such that ये होगा एफ एक्स वन बराबर है एफ एक्स टू के। तो बाय डेफिनेशन ये दोनों हो जाएंगे, एफ एक्स वन इक्वल हो जाएगा वन अपॉन एक्स टू। आप यहाँ पे से कह सकते हो एक्स वन इक्वल होगा एक्स टू के, और जब ये इक्वल होगा तो आप कहोगे f is one one, sorry g is one one. चलिए तो जी वन वन तो हो गया, लेकिन क्या ये <clears throat> ऑन टू भी होगा, अभी देख लेते हैं। Let 1.2 belongs to R, ये आर में होगा, ठीक है, but then there exist x belongs to N such that जो एफ एक्स होगा, अ, मतलब जो ये <coughs> या यहाँ पे समझिएगा, इसको, इसको ऐसे नहीं, इसको ऐसे लिखेगा, then there exist one upon, uh, one upon two, one point two not belongs to N. बात क्लियर? यहाँ पे जो ये one by one by two belongs करेगा आर स्टार में, ये आर स्टार में तो होगा, लेकिन इसके रेस्पेक्ट में जो one by one point two आएगा वो एन में नहीं होगा। जब वो एन में नहीं होगा तो F is not onto, F is not onto, तो एफ ऑन टू नहीं होगा। बात clear? Sorry, G, G onto नहीं होगा। जी क्या है, जब हमने इसका डोमेन जो है चेंज कर दिया नेचुरल नंबर के साथ। बात क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, check the injective, injectivity and surjectivity, injectivity and surjectivity of the following function. जो ये फंक्शन दिए गए हैं आपको यही चेक करना है कि क्या ये वन वन और ऑन टू है। देखिए यदि यहाँ पे मैं आपको, अ, सीधा साधे से बता देता हूँ, याद रखिएगा, यदि दोनों तरफ रियल नंबर है तो यहाँ पे चाहे कुछ भी फंक्शन हो क्या होगा, वो one one and onto होगा। अब आप यहाँ पे देखिएगा क्या इसमें ये वन वन ऑन टू है। मैं पहले मैं इसको फर्स्ट पार्ट को देखता हूँ। देखो जब आप वन वन प्रूफ करोगे तो ये वन वन होगा, कैसे देखिएगा एक बार देखते हैं ये वन वन है या नहीं है। हमने लेट किया, let x one and x two belongs to N such that जो एफ एक्स वन है ये इक्वल होगा एफ एक्स टू के। यहाँ से आप कह सकते हो एक्स वन का स्क्वायर इक्वल होगा एक्स टू के स्क्वायर से। इसका मतलब होगा एक्स वन इक्वल होगा प्लस माइनस एक्स टू के। यहाँ पे x one equal x two नहीं आया, ये इक्वल होगा प्लस माइनस टू के, मतलब जो एक्स वन है वो माइनस एक्स टू भी हो सकता है। तो जब ये इक्वल नहीं आया तो आप यहाँ से कहोगे F is not onto, F onto नहीं है। बात समझ, सॉरी वन वन नहीं है, एफ वन वन नहीं है तो एफ क्या है, मैनी वन। यहीं से आप लिखोगे एफ क्या है, मैनी वन है। चलिए second part, second part, many one का मतलब होता है इंजेक्ट, सॉरी वन वन का मतलब होता है इंजेक्टिव, तो ये इंजेक्टिव नहीं है। बात करते हैं सेकंड सर्जेक्टिव की। सर्जेक्टिव कैसे प्रूफ करोगे, यहाँ पे आप देखिएगा लेट या since Since four belong, uh, sorry, since five belongs to N then there exist, जो ये फाइव स्क्वायर रूट ऑफ फाइव आएगा ये बिलोंग्स नहीं करेगा एन में, सच दैट कि एफ एक्स इक्वल क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर, मतलब root five equal root five, five का स्क्वायर मतलब फाइव। बात क्लियर। लेकिन ये तो एन में है लेकिन ये एन में नहीं है, तो यहीं से आप क्या लिखोगे, N is not on to, मतलब ये ऑन टू नहीं है। बात क्लियर। मतलब जो नेचुरल नंबर है यहाँ पे स्क्वायर है तो ये ना तो ऑन टू होगा और ना ही ये वन वन होगा। बात क्लियर। चलिए जी सेकंड क्वेश्चन को पढ़िएगा। सेकंड क्वेश्चन में इसने कहा F such that Z to Z, Z क्या होता है, सेट ऑफ इंटीजर। जेड क्या होता है, हाँ जी जेड होता है इंटीजर। इंटीजर में प्लस भी होता है और माइनस भी होता है। तो यहाँ पे आप देखिएगा ये बिल्कुल सेम करना है, ठीक है, प्लस भी होता है और माइनस भी होता है। जब प्लस भी होगा माइनस भी होगा तो ये दोनों वैल्यू इसमें एग्जिस्ट करेगी, किसमें, एन में, सॉरी जेड में, सॉरी जेड में, जेड में दोनों वैल्यू एग्जिस्ट करेगी तो ये वन वन भी होगा। तो आप यहाँ पे लिखोगे वन वन है। बात क्लियर। ये क्वेश्चन आपका वन वन होगा, ऑन टू नहीं होगा, बिल्कुल सेम रीजन यही देना है। बात क्लियर। चलिए जी आर वाला कंसेप्ट आप देखिएगा, मैंने एग्जाम्पल में करा रखा है, यदि आपने लास्ट वीडियो नहीं देखा तो प्लीज उसको एक बार जाकर देख लीजिएगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बोर्ड में उसका आपको लिंक मिल जाएगा। ये बिल्कुल एग्जाम्पल है, सेम क्वेश्चन है वही, ठीक है। चलिए जी अब आप यहाँ पे देखिएगा N such that N given by F, F X equal है एक्स की पावर थ्री के। तो आप यहाँ से देखोगे let X one X two belongs to कहीं में करेगा एन में, ठीक है, सच दैट यहाँ पे आपको लेना है क्या एफ एक्स वन बराबर होगा एफ एक्स टू के। जब ये दोनों इक्वल है तो बाय डेफिनेशन ये आ जाएगा, क्या ये आ जाएगा एक्स वन का क्यूब इक्वल एक्स टू के क्यूब के। तो जब आप यहाँ पे क्यूब रूट निकालोगे तो this implies X one equal हो जाएगा एक्स टू के। आपने देखा हम एलिमेंट इमेज सेम लेके चले थे, लेकिन हमने यहाँ पे एलिमेंट भी सेम दिखाया। तो जब एलिमेंट भी सेम दिखाया तो उसी के कारण इसको हम बोलेंगे क्या, जो एफ है वो क्या हो जाएगा, वन वन हो जाएगा। बात क्लियर, एफ वन वन हो जाएगा, लेकिन एफ ऑन टू नहीं होगा। सिंस ऑन टू क्यों नहीं होगा, क्योंकि देखिएगा since three belongs to N but square root of three does not belongs to N, this implies N is not, sorry F is not onto. बात क्लियर? जब ये इसका मतलब आप जो प्री इमेज देखोगे यदि वो एन में नहीं होगी तो वहां पे क्या हो जाएगा, ऑन टू नहीं है। ऑन टू नहीं है तो वहां पे क्या होगा फिर, इन टू होगा। बात क्लियर? उम्मीद है आपको बिल्कुल अच्छे से यहां तक समझ आया होगा। चलिए जी ना, नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। नेक्स्ट को देखिएगा क्या ये वन वन है या ऑन टू है। यहाँ पे हमने इस क्वेश्चन को समझा था, यहाँ पे हमने इस क्वेश्चन में देखा था कि ये वन वन तो है लेकिन ऑन टू नहीं है। तो बिल्कुल सेम मेथड यहाँ पे है, ये वन वन तो होगा, वन टू वन मतलब ये इंजेक्टिव तो होगा लेकिन बाइजेक्टिव नहीं होगा। जब बाइजेक्टिव नहीं होगा तो ये मतलब सॉरी सर्जेक्टिव नहीं होगा। बात क्लियर? चलिए उम्मीद है आपको ये सब कुछ अच्छे से समझ आया होगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा सा और एक्सप्लेन हो जाएगा और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट में क्या है, इसने कहा proof that the greatest integer function f such that R to R given by f x is equal to greatest integer is neither one one nor onto where, uh, जो x है, uh, greatest integer x denote the greatest integer less than और इक्वल x। देखिए जो यहाँ पे ये, ये आपको जो ग्रेटेस्ट इंटीजर दिया गया है, पहले तो आप इसको समझने की कोशिश करिएगा। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि जैसे नाम से ही पता लग रहा है ग्रेटेस्ट इंटीजर, मतलब जो यहाँ पे वैल्यू होगी पॉइंट वाली वैल्यू छोड़ देनी है। जैसे मान लिया जाए मैंने लिखा 2.134, तो इसका जो रिजल्ट आएगा वो 2 आएगा। केवल आपको ग्रेटेस्ट इंटीजर लेना है। बात क्लियर? इसी तरीके से मान लिया जाए 2.339 आएगा तो उसका आंसर भी 2 आएगा। जैसे मान लिया जाए 2.9899 है, इसका आंसर भी 2 होगा। मतलब जो यहाँ पे ग्रेटेस्ट इंटीजर होगा वही आपका आंसर होगा। अब आप देखोगे कि ये एक से ज्यादा फंक्शन है और सबकी इमेज क्या है, एक पर जा रही है। जब सबकी इमेज एक पर जा रही है तो क्या ये वन वन होगा? नहीं जी, एफ जो है इज नॉट वन वन, ये वन वन नहीं होगा। बात क्लियर समझ आई? हम क्या कहना चाह रहे हैं आप समझ पाए? तो ये वन वन नहीं होगा, लेकिन क्या ये ऑन टू होगा? यही तो आपको चेक करना है, क्या ये ऑन टू होगा। अब आप देखिएगा यहाँ पे ग्रेटेस्ट इंटीजर लिया गया है, तो ये आर में ऐसे नंबर भी तो हो गए, जैसे मान लिया जाए आर में जो ये है f such that R to R, तो जो इस आर में एलिमेंट हो गए जैसे 3.125, इसमें ये एलिमेंट है लेकिन इसकी कोई प्री इमेज नहीं है। क्या नहीं है? प्री इमेज नहीं है। तो यहां पे आप लिखोगे f is not onto. बात क्लियर? एफ वन वन है ये समझ आया, एफ ऑन टू नहीं है ये भी आपको समझ आया। बात क्लियर? उम्मीद है आपको सब कुछ अच्छे से समझ आया होगा।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट में उसने कहा क्या, so that the modulus function, जो ये मॉडुलस फंक्शन होता है, is neither one one nor onto. ठीक है, ना तो ये वन वन है और ना ही ये ऑन टू है। वन वन क्यों नहीं है? देखो जब आप यहाँ पे आप लोगे let x one and x two belongs to R such that जो एफ एक्स वन है ये बराबर होगा एफ एक्स टू के, मतलब एक्स वन का मोड बराबर होगा मोड ऑफ एक्स टू के। जब आप इस मोड को हटाओगे तो एक्स वन की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस एक्स टू, मतलब आप यहाँ पे माइनस रखो प्लस रखो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये plus minus one, plus minus के इक्वल आया, तो इसका मतलब है कि F is not one one. बात क्लियर, ये वन वन नहीं है। तो जब आप वन वन नहीं है, अब आपको प्रूफ क्या करना है, आर के लिए ऑन टू। क्या ये ऑन टू होगा? समझिएगा, क्या ये ऑन टू होगा? आप ये देखिएगा यहाँ पे जो f such that R to R है, इस आर में तो वैल्यू वन बाई टू भी आएगी, ठीक है, या माइनस टू भी आएगी, माइनस थ्री भी आएगी, लेकिन ये इस प्रकार से एग्जिस्ट नहीं करेंगे। भाई कभी क्या कोई, अ, ऐसा फंक्शन यहाँ पे आ सकता है जो इसका मोड माइनस टू के इक्वल हो? नहीं जी, यहाँ पे कभी नहीं आएगा, तो ये फंक्शन ऑन टू भी नहीं होगा। ठीक है, बात क्लियर। यहाँ पे आपको बस यही लिखना है, दस there does not exist any x. यहाँ पे आप क्या लिखोगे, does not exist, does not exist any element x belongs to R such that f x equal minus two, ठीक है, या माइनस एक्स, मतलब जो रिजल्ट नेगेटिव में दे दे ऐसा कोई भी एलिमेंट नहीं होगा। जब ऐसा कोई भी एलिमेंट नहीं होगा तो क्या बोलेंगे हम यहां से, this implies f is not onto, f is not onto, मतलब एफ ऑन टू नहीं है। चलिए जी, उम्मीद है आपको ये सब कुछ अच्छे से समझ आ रहा होगा। यदि आपको फिर भी कुछ कंफ्यूजन लग रहा है तो आप एक बार वीडियो को रिवाइंड करके देख सकते हैं या आप हमें कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम उसका सॉल्यूशन आपको बिल्कुल एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन के साथ अच्छे से देंगे।
चलिए जी, so that the function f such that R to R given by this, ये फंक्शन दिया गया है, is neither on one one and nor onto. अब आप ये देखिएगा, आप x की वैल्यू कुछ भी रख लीजिए, उन सब की वैल्यू क्या आएगी, वन या फिर जीरो, ठीक है। जीरो तो केवल एक पर्टिकुलर केस में आएगी जीरो पर, अन्यथा इसकी वैल्यू क्या रहेगी, वन। मतलब आप कुछ भी रख लीजिए, इस सब की वैल्यू क्या आएगी, वन। जब इन सब की वैल्यू वन आएगी तो क्या ये, अ, वन वन होगा? नहीं जी, ये वन वन नहीं होगा, ना ही ये ऑन टू होगा। बात क्लियर? चलिए, उम्मीद है ये आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आया होगा। नेक्स्ट को देखिएगा, इसने कहा let A and let B अलग अलग दिया गया है, एफ ये दिया गया है, B a function A from A to B so that F is one one. आपको प्रूफ करना है जो एफ है वो वन वन है। यहाँ पे आपको ये दिखाना पड़ेगा, देखो यहाँ पे जो है वन की इमेज फोर पे, टू की इमेज फाइव पे एंड थ्री की इमेज सिक्स पे। तो जब आप यहाँ पे प्रूफ करोगे, यहाँ पे प्रूफ करने के लिए आपको कुछ नहीं करना ज्यादा, बस केवल आपको लिखना ही है। क्या कि जो एफ वन है, आप यहाँ पे जो एफ दिया गया है वो क्या है, one four two five three six. यहाँ पे आपने देखा जो एफ है ये क्या है, एफ जो है ये ए से लेकर बी तक है। तो आपको ये चेक करना है कि जो इसके एलिमेंट है वो केवल और केवल एक इमेज पर जाए, मतलब एक ही एलिमेंट इमेज रखेगा। यहाँ पे आप देखिएगा सिंस एफ वन कितना है फोर, एफ टू कितना है फाइव, एफ थ्री कितना है सिक्स। आपने देखा कि सभी एलिमेंट की इमेज अलग-अलग है, तो आप यहीं से क्या बोलोगे, this implies F is one one. बात समझ आई? देखो जब सभी के एलिमेंट की इमेज अलग है और सिंगल है तभी तो आप उसको वन वन बोलते हो, ठीक है। तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये वन वन हो जाएगा। बात क्लियर? चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। सेवंथ क्वेश्चन देखिएगा, each of the following case state when the, uh, function is one one onto और बाइजेक्टिव, जस्टिफाई your answer. मतलब ये वन वन है, ऑन टू है या वन वन ऑन टू दोनों है, ये आपको प्रूफ करना है। देखिए रियल नंबर है तो रियल नंबर के लिए तो ये हमेशा प्रूफ ही रहेगा, आप कुछ भी वैल्यू ले दीजिए रियल नंबर के लिए प्रूफ होगा। तो इसने कहा क्या ये बाइजेक्टिव है, जस्टिफाई योर आंसर, तो आपका आंसर होगा यस, ये दोनों क्या है, बाइजेक्टिव है।
जब ये दोनों बाइजेक्टिव है तो आपको क्या देना है, इसका रीजन देना है। रीजन मतलब वन वन ऑन टू होना चाहिए। बात क्लियर? चलिए जी, तो देखिए जब आप one one on to proof करोगे तो कैसे करेंगे, मैं आपको एक क्वेश्चन करके दिखाऊंगा फर्स्ट पार्ट। मैं आपको सेवंथ का फर्स्ट पार्ट करके दिखा रहा हूं, सेकंड आपको खुद करना है। बात क्लियर? चलिए जी, यहाँ पे हमने लेट किया, let x one and x two belongs to R such that such that f x one equal होता है एफ एक्स टू के। अब आप देखिए जब ये दोनों इक्वल है तो this implies three minus four x one equal होगा three minus four x two के। अब आप यहाँ पे देखना चाहोगे थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, minus four x one equal होता है माइनस फोर एक्स टू के। यहाँ पे minus four minus four cancel, x one equal x two. आप देखिएगा यहाँ पे इमेज इक्वल लेके चले थे लेकिन यहाँ पे एलिमेंट इक्वल आया, तो this implies f is one one होगा। बात क्लियर? तो एफ क्या होगा, वन वन होगा। अब देखिएगा अब आपको प्रूफ करना है onto. Now let three minus four x equal y, यहां से आप एक्स की वैल्यू निकालिएगा, क्या इसको इधर लाएंगे ये आ जाएगा three minus y equal four x, या आप कह लीजिए three minus y upon four equal x. Since, since three minus y upon four belongs to R, R का मतलब रियल नंबर है तो सब कुछ होगा, then there exist x belongs to R, ठीक है, such that f three minus y upon four equal आ जाएगा वाई के। तो यही आपको प्रूव करना था। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, एफ जो है वो क्या हो जाएगा, सर्जेक्टिव हो जाएगा। देखो एफ वन वन भी है, एफ ऑन टू भी है, तो जब F one one on to दोनों होता है तो उसी को तो आप क्या बोलते हो, उसी को तो बाइजेक्टिव बोला जाता है। बात क्लियर? चलिए जी, यानी कि ये पहले वाला क्या है, बाइजेक्टिव है। सेकंड आपको चेक करना है कि बाइजेक्टिव है या नहीं है। चलिए जी नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। इसने कहा let A and B be the be sets so that F, uh, such that A cross B, uh, to B cross A, A cross B मतलब Cartesian product of A and B, B cross A का मतलब Cartesian product of B cross B to A, ठीक है। ये आपको डिफाइन किया गया है एफ, एफ इज बाइजेक्टिव, ये आपको प्रूफ करना है। चलिए जी, हम यहाँ पे बाइजेक्टिव प्रूफ करेंगे तो सीधी सी बात है, let x one equal A one B one and x two equal A two B two belongs to A cross B. देखो ये आपको इसमें से लेना है, ठीक है, सच that जो किस प्रकार है, जो कि इस प्रकार है कि यहाँ पे जो वैल्यू दी गई है एफ एक्स वन इक्वल किसके होगी, एफ एक्स टू के। अब आप यहाँ पे देखोगे, जब आप इसकी वैल्यू रखोगे, एक्स की वैल्यू है A B equal F A two B two, बात clear, A one B one. तो आप यहाँ से कह सकते हो B one A one equal हो जाएगा बी टू ए टू। आप यहाँ पे मैंने पीछे भी जब आपको ऑर्डर्ड पेयर का कंपैरिजन करना बताया था, तो मतलब वहां पे पहले एलिमेंट का पहले के साथ, सेकंड एलिमेंट का सेकंड के साथ। तो आप यहाँ पे बोल सकते हो this implies A one equal हो जाएगा A two and B one equal हो जाएगा बी टू। बात क्लियर। चलिए जी, जब ये दोनों इक्वल हो गए इसका मतलब क्या हो जाएगा, F is onto, sorry one one, F क्या हो जाएगा वन वन। बात क्लियर, एफ वन वन प्रूफ हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ साथ आपको करना है जो एफ है क्या ये ऑन टू होगा, जब ये वन वन और ऑन टू दोनों हो गए तभी तो आप इसको बाइजेक्टिव बोलोगे। बात क्लियर। तो यहां पे आपको लिखना है सिंस बी ए बिलोंग्स करता है बी क्रॉस ए को, then there exist A B belongs करेगा ए, ए क्रॉस बी को। बात क्लियर। जब ये A B A cross B को प्रूफ करेगा तो आप यहाँ पे लिखोगे एफ इज ऑन टू, मतलब एफ क्या है, ऑन टू है। एफ यहाँ पे आपने प्रूफ किया वन वन है, यहाँ पे प्रूफ किया ऑन टू है। जब वन वन और ऑन टू दोनों है तभी तो, अ, लेबर, अ, जो वन वन ऑन टू है तभी तो आप इसको क्या बोलोगे, तभी तो आप इसको, अ, बाइजेक्टिव बोलोगे। क्या बोलोगे, बाइजेक्टिव। बात क्लियर हुआ। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट को देखिएगा, उसने एन एफ एन को डिफाइन करके दिया गया है n plus one by two if n is odd, n by two if n is even. बात क्लियर। इसके बाद check state the function F is bijective, justify your answer. आपको यहाँ पे चेक करना है जो ये फंक्शन निकल के आएगा क्या ये बाइजेक्टिव है। बाइजेक्टिव के लिए आपको क्या कर, करना पड़ेगा, ये वन वन और ऑन टू प्रूफ करना पड़ेगा। बात क्लियर, वन वन और ऑन टू प्रूफ करना पड़ेगा। अब देखिएगा जब वन वन और ऑन टू में आप प्रूफ करते हो तो हम यहाँ पे मानते हैं let x one and x two belongs to N such that F x one बराबर होगा एफ एक्स टू के। आपने इन दोनों को प्रूफ मतलब इक्वल माना तो इसका मतलब इनकी इमेज भी होगी। अब इमेज होगी तो हम यहाँ पे जो इमेज है वो दो केस से होगी, एक तो एक्स वन और एक्स टू क्या हो, ओड हो, दूसरा x one and x two क्या हो, इवन हो। बात क्लियर, ओड एंड इवन हो। तो ये दोनों केस आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। First case if x one and x two are odd. जब ये ओड हो गए तो ओड होने पर इसकी इमेज क्या आ जाएगी, n plus one by two equal हो, सॉरी एन का मतलब हो जाएगा एक्स वन इक्वल हो जाएगा x two plus one by two. जब आप इसको सोल्व करोगे तो x one equal x two आ जाएगा, इसका मतलब एफ इज वन वन होगा। बात क्लियर। इसी तरीके से आप सेकंड कंडीशन में कर सकते हो, if x one and x two are even. अब देखिएगा जब ये इवन होगा तो इवन के लिए आ जाएगा x one by two equal x two by two. यहां से आप कह सकते हो x one equal x two. जब x one equal x two होगा तो यहाँ पे एफ इज वन वन होगा। बात क्लियर। अब देखिएगा ये वन वन तो हो गया, लेकिन क्या ये ऑन टू होगा? नहीं जी, ऑन टू नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसमें जो फ्रैक्शन वैल्यू होगी वो सेटिस्फाई नहीं करेगी। जो एन होता है, एन जो होता है, एन बोले तो natural number, set of natural number, set of natural number में कोई भी फ्रैक्शन नहीं होगा। बात क्लियर। चलिए जी, उम्मीद है ये आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट देखिएगा टेंथ क्वेश्चन, यहाँ पे दिया गया है let A equal R minus three. R minus three का मतलब समझ रहे हो, जो आर सेट है उसमें से यहाँ पे थ्री निकाल दिया और जो बी है उसके लिए आर में से वन निकाल दिया। तो consider the function f such that A to B define f x. जो एफ एक्स दिया गया है, एफ एक्स है x minus two upon x minus three, ये इस तरीके से डिफाइन है। इफ क्या एफ इज वन वन है और ऑन टू है, जस्टिफाई योर आंसर, मतलब आपको बताना है क्या ये वन वन और ऑन टू होगा। चलिए जी, वन वन ऑन टू के लिए हम देखते हैं बात किसकी की जा रही है, रियल नंबर की। तो देखिए जब रियल नंबर होगा तो सीधी सी बात है वो वन वन ऑन टू अपने आप ही हो जाएगा। फिर भी एक बार जब हमें इसको करना कैसे है, फिर भी जब हम आप इसको करेंगे तो क्या करेंगे, let x one x two belongs to R such that R minus three, sorry, such that f x one equal हो जाएगा एफ एक्स टू के। जब ये दोनों इक्वल हो गए तो आप क्या हो गए, x one minus two upon x one minus three equal होगा x one minus x two minus two upon x two minus three के। जब आप यहाँ पे सिंप्लीफिकेशन करोगे, इसकी मल्टीप्लाई इधर, इसकी मल्टीप्लाई इधर, इसकी मल्टीप्लाई इधर करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई इधर करेंगे। बात क्लियर।
या यहाँ पे आप कह सकते हो इसको सिंप्लीफाई करने पर आएगा x one equal x two के आ जाएगा। जब ये दोनों इक्वल आएगा तो वहीं से आप क्या बोलोगे, f is on one one, f क्या है, वन वन है। बात क्लियर। जब आप इसको ऑन टू प्रूफ करोगे तो ऑन टू प्रूफ करने के लिए क्या करना पड़ेगा, let y belongs to R, R minus one, तो आर माइनस वन करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, जो y इक्वल हो जाएगा, ये हमने ले लिया x minus two upon x minus three equal y। अब यहाँ से आपको x की वैल्यू निकालनी है, तो this implies x minus two equal हो जाएगा x y minus three y. इसको मैं इधर ले जाता हूं तो ये हो जाएगा x minus x y equal to minus three y. यहाँ से x कॉमन लिया, one minus y equal to minus three y, तो x इक्वल क्या आ जाएगा two minus three y upon one minus y. ये आ गया, अ, जो x की वैल्यू है, ठीक है। क्या ये रियल नंबर में एग्जिस्ट करेगी? हाँ जी, ये रियल नंबर में एग्जिस्ट करेगी। तो इसका मतलब है जो r है वो क्या हो जाएगा, r इज बाइजेक्टिव, मतलब वन वन और ऑन टू। बात क्लियर हुई? चलिए जी, उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आया होगा। नेक्स्ट देखिएगा, इसने कहा let f R to R, f जो है वो आर से आर में है। आगे डिफाइन किया गया है एफ एक्स इक्वल एक्स की power four, choose the correct answer, आपको करेक्ट आंसर सेलेक्ट करना है। देखिएगा जब पावर फोर है, पावर फोर का मतलब होगा जब स्क्वायर रूट लेते हैं तो प्लस माइनस आ जाएगा, क्या आ जाएगा, प्लस माइनस आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे आर है, जो डोमेन और कोडोमेन है आर है, तो वहां पे प्लस का भी होगा और माइनस का भी होगा, ठीक है। तो जब दोनों हो गए तो ये क्या हो जाएगा, ये फंक्शन क्या हो जाएगा, वन वन हो जाएगा। अब आपको चेक करना है कि क्या ये ऑन टू भी होगा। ऑन टू के लिए क्या करना होता है, हाँ जी, ऑन टू के लिए क्या करना होगा, इसका जो एलिमेंट है आपको x की पावर फोर लिया तो x की पावर जो फोर होगा, क्या वो, अ, जो इमेज होगी, जैसे मैंने ले लिया, अ, let minus three belongs to R, then there exist fourth root of minus three does not belongs to R, ठीक है। तो this implies f is not one one, तो एफ इज वन वन नहीं है। बात क्लियर। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन, <clears throat> आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे ऑन टू नहीं है, यहाँ पे क्या आ जाएगा, f is not onto. तो जब ये ऑन टू नहीं है तो ये ऑप्शन कैंसिल, ये ऑप्शन कैंसिल, ठीक है। अभी हमने देखा था कि ये वन वन नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन डी सेलेक्ट होगा। बात क्लियर। चलिए जी <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन को समझते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तो देखिएगा एक बार, चलिए जी नेक्स्ट पे चलते हैं। इसने कहा let f such that R to R be the define f x equal to है थ्री एक्स के, चूज द करेक्ट आंसर। क्या ये वन वन है, क्या ये ऑन टू है? Let x one x two belongs to R, this implies f x one बराबर होगा एफ एक्स टू के, मतलब सच दैट आपको जाना पड़ेगा। बात क्लियर? तो एफ एक्स वन इक्वल हो गया एफ एक्स टू के। यदि आप यहाँ पे एफ एक्स वन की वैल्यू रखोगे तो थ्री एक्स वन इक्वल होगा थ्री एक्स टू के। यदि मैं यहाँ पे लेफ्ट कैंसिलेशन ला लगाता हूँ तो एक्स वन इक्वल आ जाएगा एक्स टू के। जब ये दोनों इक्वल होते हैं तो वहीं पे आप एफ को क्या बोलोगे, इंजेक्टिव। क्या इंजेक्टिव, मतलब वन वन। बात क्लियर? एफ क्या है, वन वन है। क्या एफ ऑन टू भी होगा? हाँ जी, एफ रियल नंबर है तो ये ऑन टू भी होगा। बात क्लियर? जब रियल नंबर होगा तो ये ऑन टू भी होगा। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। चलिए जी नेक्स्ट चलते हैं। चलिए एक्सरसाइज आपकी कंप्लीट होती है। हमने एक्सरसाइज के सभी क्वेश्चन अच्छे से समझे, डिटेल में किए, ठीक है। फिर भी यदि आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं, वीडियो को रिवाइंड करके दोबारा भी देख सकते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर अभी तक नए हैं, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ना ब-, बताना ना भूलिएगा, और अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप देखते रहिए Elite Academy.